पर मुझे ये बताइए कि आप समाजवादी पार्टी का दामन कब थामेंगे?
धन्यवाद। देखिए, मैंने अपने पूरे प्रदेश के जितने शुभचिंतक और समर्थक थे, जिन लोगों ने मुझे पार्लियामेंट में कई बार भेजा और विधानसभा में जिता के भेजा पहली बार, मैं उन सारे समर्थकों से राय लेने के बाद इस नतीजे पे पहुँचा जिन उनका अंतिम निर्णय था। और मैंने कहा था कि जो उनका अंतिम निर्णय होगा वही मेरा अगला कदम होगा।
हाँ।
तो सारे लोगों ने कहा, अगर आने वाले दिन में इस पिछड़े वंचित समाज के लोगों के लिए काम करना है, इस दलित समाज के बेहतरीन विकास के लिए काम करना है, आने वाले दिन में स्वाभिमान सम्मान के जीवन जीना है, तो आने वाले दिन में निश्चित रूप से हमको समाजवादी पार्टी की तरफ जाना होगा।
हम्म। हम्म।
और मैंने तभी निर्णय ले लिया कि 16 तारीख को मैं समाजवादी पार्टी में शामिल होने का काम करूँगा।
आप ये कैसे कह सकते हैं कि समाजवादी पार्टी ही है जो दलितों का और वंचितों का उद्धार, उत्थान करने वाली है? क्योंकि वो पिछले कई टाइम से अपने अपने टाइम पर सरकारें चलाती रही हैं। ऐसा क्या आपको दिख गया कि आपने कहा कि नहीं, समाजवादी पार्टी का ही रुख करना है?
निश्चित रूप से मैंने कहा कि पूरे प्रदेश के लोग ये सारे समझदार जिम्मेदार लोग हैं। सारे लोगों से राय लेने के बाद ये निचोड़ आया कि इस प्रदेश में समाजवादी पार्टी ही अकेले वह पार्टी है जो हमेशा चाहे मंडल कमीशन से लेकर के जो पिछड़ों के आरक्षण का सवाल रहा हो, सबके चाहे वंचित समाज का हो, नौजवान के रोजगार का सवाल रहा हो, चाहे किसानों का सवाल रहा हो, इसके लिए लड़ती है, उनके हित में फैसले लेती है। इसलिए मैंने भी उन पर यकीन पूरा किया है और समाजवादी पार्टी और उनके नेता माननीय अखिलेश यादव में कि उन्हीं के नेतृत्व में रह करके आने वाले दिन में हम इससे पूरे पिछड़े समाज के लिए, दलित समाज के लिए, वंचित समाज के लिए, नौजवान छात्रों, किसानों के लिए।
सम्मान दारा सिंह चौहान साहब, मैं ये ऐसा तो हुआ नहीं होगा वो जैसे वो जैसे हुआ था ना कि एक सांसद जी के सपने में आए थे श्री कृष्ण जी, उन्होंने कहा था कि योगी आदित्यनाथ को मथुरा से लड़वाइए। फिर अखिलेश जी के सपने में आ गए श्री कृष्ण जी और उन्होंने कहा कि नहीं, तुम्हारी सरकार बनने वाली है। तो क्या दारा सिंह चौहान जी के भी सपने में आए और अचानक उनको इस बात का एहसास हुआ कि नहीं, समाजवादी पार्टी ही है जो अब दलितों का उत्थान करेगी, क्योंकि ये पार्टी नई नवेली तो है नहीं, ये बरसों से रही है, सरकारों का हिस्सा रही है, सरकार चलाती भी रही है। ऐसा क्या हुआ कि आपको अचानक इन पर इतना विश्वास हो गया? कौन सी ऐसी डील हुई है दारा सिंह जी?
देखिए, नहीं नहीं, कोई देखिए, मेरा राजनीतिक इतिहास रहा है हमेशा से, शायद मुझसे आपसे कभी इस तरीके से किसी चैनल पे कभी डिबेट नहीं हुआ है, लेकिन मैं कभी किसी डील पे भरोसा नहीं करता।
हम्म। हम्म।
मैं भरोसा करता हूँ उस गरीब समाज पे जो छात्र जीवन से हमने संघर्ष करने का काम किया है। जिस तरीके से समाजवादी पार्टी इस प्रदेश में, वैसे तो देश की पार्लियामेंट में भी उन्होंने आवाज़ उठाई थी, माननीय अखिलेश यादव जी, चूँकि वर्तमान में सांसद भी हैं, किस देश की सबसे बड़ी आबादी जो ओबीसी की है, जब तक इस प्रदेश, माननीय अखिलेश यादव ने कहा कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी।
हिस्सेदारी, हाँ।
आप जानती हैं कि इस देश में आधे से ज़्यादा जिसकी आबाद हिस्सेदारी है, जिनकी संख्या है, आज उसके हिसाब से उनको आरक्षण नहीं मिला। मंडल कमीशन लागू होने के बाद, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिलने के बाद भी आज देश की क्लास वन की नौकरियों में इनकी हिस्सेदारी कितनी है।
हम्म।
आज जिस तरीके से संविधान के साथ जो छेड़छाड़ हो रहा है, पिछड़े समाज के साथ जो घोर अन्याय हो रहा है, माननीय अखिलेश यादव जी के मैं उस वक्तव्य का स्वागत करता हूं जो पार्लियामेंट उन्होंने कहा था कि अगर मेरी सरकार बनेगी तो उत्तर प्रदेश में मैं जनगणना करा करके उनकी हिस्सेदारी के हिसाब से, उनकी संख्या के हिसाब से रोजगार में, उनके विकास में सारी।
ABP news आपको रखे आगे।